देखो यहाँ पर हमने पास कुछल में लिमिट की विन है L is equal to limit x tends to y sin square x minus sin square y upon x square minus y square ठीक है अब इस limit में हम x tends to y पूट कर देंगे तो हमारे पास क्या जाएगा sin square y minus sin square y 0 upon x इसमें भी y पूट कर देंगे जो किस लिमिट के लिए exit नहीं करते है ठीक है तो यदि आप में पास limit में कहें भी 0 by 0 या infinity by infinity form हो तो इस तरह के limit को हम solve करने के लिए मारे पास एक रूल हो था DL हो प्रे रूल वो apply करते है ठीक है उसके according इसके numerator और इसके numerator को separately differentiate करेंगे with respect to x क्योंकि x में limit है ठीक है तो x के respect में differentiate करेंगे तो limit क्या जाएगे limit x tends to y sin square x x के respect में क्या हो जाएगा 2 sin x और sin x का differentiate cos x x के respect में y यह तो 0 है यहाँ ठीक है क्योंकि y constant है x के respect में कर रहे हैं ठीक है और x square इसका क्या हो जाएगा 2x ठीक है 2 से 2 cancel out हो गया और यह क्या जाएगा sin x को सक्स अपन x इस में x tends to y पूट कर देंगे हमारे पास तो क्या जाएगा is equal to x tends to y पूट करेंगे तो sin y into cos y divided by y ठीक है तो इस form में हमारे पास limit नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको यह तो से उपन नहीं से multiply कर देंगे तो 2 sin y cos y तो क्या बन जाएगा sin 2y का formula है ठीक है upon 2y तो यह इस limit के वहले आजाएगे sin 2y upon 2y यानि कि fourth option is correct ठीक है easy